Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, यूट्यूब पर काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है कि उनकी वीडियोस पे व्यूज़ तो अच्छे खासे आ रहे हैं और उन व्यूज़ से जो वॉच टाइम आ रहा है वो वॉच टाइम उनके Monetization Tab के अंदर काउंट नहीं हो रहा, वहाँ पे वो ऐड नहीं हो पा रहा है। और ख़ासकर नए यूट्यूबर्स को इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है। तो अगर आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम अपनी वीडियोज़ के अंदर देखने को मिल रही है अपने चैनल के ऊपर, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपका जो वीडियोज़ का वॉच टाइम है वो Monetization Tab के अंदर ऐड क्यों नहीं हो रहा है, उसके मैं सारे रीजंस आपको बताऊंगा और साथ में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो आपको बस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट वीडियो में जिसका सबसे पहला कमेंट था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट करें और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लीज़ वहाँ से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें पूरा पूरा सपोर्ट करें। और अगर आप भी मेरी वीडियो में विनर बनना चाहते हैं तो आपको सिंपल सा काम करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को पूरा वॉच करके उसे लाइक करना है और उसके नीचे एक छोटा सा कमेंट करना है और जिसका भी पहला कमेंट होगा उसको मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में प्रमोट करूंगा। तो अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको इसके रीजंस बताता हूं कि आपका वॉच टाइम ऐड क्यों नहीं हो रहा है, आप क्या-क्या गलती कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अपनी यूट्यूब पर कोई वीडियो अपलोड करी है और उसको अगर आपने प्राइवेट कर दिया है तो उससे जो भी वॉच टाइम आएगा वो आपका Monetization Tab के अंदर ऐड नहीं होगा। और अगर आपने उस वीडियो को अनलिस्टेड किया है तब भी वो आपका Monetization Tab के अंदर उसका वॉच टाइम काउंट नहीं होगा। या फिर आपने कोई यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करी और उसे कुछ टाइम के बाद डिलीट कर दिया है तो उसका वॉच टाइम भी आपका Monetization Tab के अंदर काउंट नहीं होगा, उसके अंदर ऐड नहीं होगा। इसके साथ साथ अगर आपका कोई शॉर्ट्स का चैनल है और आप शॉर्ट्स बनाते हैं और मान लीजिए आपकी कोई एक शॉर्ट वीडियो वायरल हो जाती है, मान लीजिए उस पर एक मिलियन, दो मिलियन, तीन मिलियन व्यूज़ आ जाते हैं और वो सारे व्यूज़ जो उस पर आए हैं वो शॉर्ट्स फीड से आए हैं, शॉर्ट्स सेल्फ से आए हैं, जहाँ पे केवल शॉर्ट्स की वीडियो चलती है उस वाले जगह से उसको वो सारे व्यूज़ मिले हैं, तो उसका भी वॉच टाइम काउंट नहीं होगा, वो भी आपका Monetization Tab के अंदर ऐड नहीं होगा। लेकिन अगर आपकी शॉर्ट वीडियो के ऊपर व्यूज़ जो आ रहे हैं वो सजेशन से आ रहे हैं, सर्च से आ रहे हैं, ब्राउज फीचर से आ रहे हैं, तो उससे जो भी वॉच टाइम आपका आएगा उस वीडियो के ऊपर वो वॉच टाइम आपका Monetization Tab के अंदर ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो अब आप समझ गए होंगे कि हमारी किस वीडियो का वॉच टाइम जो है वो मोनेटाइजेशन के अंदर ऐड होगा। अब इसके बाद अगर आप लाइव स्ट्रीम करते हैं तो एक्टिव लाइव स्ट्रीम मतलब जितनी देर आप अपनी वीडियो में अपने लाइव में एक्टिव रहते हैं, जितनी देर तक आप लाइव करते हैं उसके दौरान जो भी आपका वॉच टाइम बनेगा वो आपको Monetization Tab में काउंट नहीं होगा। लेकिन जब आप उस लाइव स्ट्रीम को एंड कर देंगे, उसको अपलोड कर देंगे, ठीक है, और उसके बाद जो भी उसे देखेगा वो वॉच टाइम आपका Monetization Tab के अंदर ऐड हो जाएगा। और इसके साथ साथ अगर आपने कोई ऐसी वीडियो अपलोड की है जिसमें कॉपीराइट जो मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल नहीं है, मतलब उस पर कॉपीराइट क्लेम है या स्ट्राइक है, उसे आप मोनेटाइज नहीं कर सकते, तो उसका भी जो भी वॉच टाइम आपका आया होगा वो भी आपका Monetization Tab के अंदर ऐड नहीं होगा। अब बात करते हैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है। तो मैं आपको दो सॉल्यूशन इस प्रॉब्लम के बताता हूं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने जो यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करी है उसमें सब कुछ सही है, ना कोई कॉपीराइट कंटेंट आपने यूज़ किया है, ना ही कुछ और उसमें कोई भी म्यूज़िक आपने ऐसा यूज़ नहीं किया जिस पे कॉपीराइट आए, आपकी वीडियो एकदम परफेक्ट है और उस पर व्यूज़ भी आ रहे हैं, तो इसका पहला सॉल्यूशन तो ये है कि जो भी आपका वॉच टाइम उससे होगा वो Monetization Tab के अंदर सात से दस दिन के अंदर काउंट होता है, सात से दस दिन के अंदर उसमें ऐड होता है। तो आपको सात से दस दिन का वेट करना है, उसमें वो आपका Monetization Tab के अंदर ऐड हो जाएगा। और इसका दूसरा सॉल्यूशन है, अगर वो फिर भी ऐड नहीं होता तो आपको क्या करना है, यूट्यूब को एक फीडबैक भेजना है। वो मैं आपको आगे प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि आपको उसमें क्या-क्या लिखना है और कैसे भेजना है। तो चलिए मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और जल्दी से बता देता हूँ कि आपको फीडबैक कैसे भेजना है।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। इसके अंदर हमें सिंपल यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो मैंने इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लिया है। इसके बाद आपको अपने टॉप राइट कॉर्नर में अपने जो चैनल का लोगो है उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको हेल्प एंड फीडबैक का एक ऑप्शन दिखाई देगा।
Hello Friends, स्वागत है आप सबका
सेटिंग के नीचे आपको यहाँ पे क्लिक करना है
मेरे यूट्यूब चैनल जिस।
और इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये सारे काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो इसमें लास्ट में आपको सेंड फीडबैक का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है, यहाँ पे लिखना है आपको डियर यूट्यूब टीम, ऐसे लिखना है, फिर एंटर करना है। नीचे लिखना है my YouTube channel, my YouTube channel watch time not updating in monetization, monetization tab, ठीक है, Monetization Tab, बस इतना लिखना है आपको। और नीचे यहाँ पे आपको थैंकिंग you लिख देना है, थैंकिंग you, ठीक है। नीचे अपना नाम लिख सकते हैं आप, ठीक है, यहाँ पे जो आपको नाम डालना है वो लिख देंगे। और उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप राइट में सेंड फीडबैक का ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करके अपना फीडबैक यूट्यूब को सेंड कर देना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ से फीडबैक यूट्यूब के पास चला जाएगा और वो आपके चैनल को रिव्यू करेंगे और आपके चैनल में सब कुछ सही होगा तो आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा। आपका जो वॉच टाइम है वो आपके Monetization Tab के अंदर ऐड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी, सब कुछ मैंने डिटेल में आपको बताया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ रहा है आपके माइंड में, कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.